आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप भी अपने फ़ोन में कुछ भी चीज़ चला रहे हो तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एक कैमरे का आइकन। तो यहाँ पे एक आप देख सकते हैं एक कैमरे का आइकन देखने को मिल रहा है और माइक का आइकन भी है। तो ये क्यों आ रहा है, कैसे इसको हटाएं, आइए जानते हैं। देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि क्यों आ रहा है। अभी हमारे फ़ोन में कैमरा चालू है और यहाँ पे माइक भी चालू है, यहाँ पे इसलिए कैमरे और माइक का आइकन आ रहा है। ऐसे ही अगर आपके फ़ोन में कैमरा चालू होगा या कोई ऐसा एप्लीकेशन चालू होगा जिसमें माइक का काम हो या कैमरे का काम हो तो ये ऑप्शन आएगा ही। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ ये हटेगा कैसे, तो इसका कोई तरीका नहीं है। आप कई सारी वीडियो वीडियो देख लीजिए, आपको हर वीडियो में यही सुनने को मिलेगा। यहाँ पे जो नए फ़ोन आ रहे हैं वो ज़्यादा एडवांस हैं। वो ये क्यों दिया गया है मैं बताता हूँ। मान लीजिए आपका फ़ोन कोई और एक्सेस कर रहा है आपके अलावा, यानी कोई और कंट्रोल कर रहा है, तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखा देगा और आपको बता देगा कि आपका कैमरा और माइक चल रहा है। अब मान लीजिए आप अगर नहीं चला रहे हैं तो अगर आपको ये देखने को मिलता है तो इसका मतलब आप समझ जाओगे कि आपका फ़ोन कोई और एक्सेस कर रहा है। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।